Hello friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर JVVNL Technical Helper लाइनमैन भर्ती परीक्षा मेन एग्जाम के आंसर के आपको पता है जारी कर दी गई है। रिस्पॉन्स की को लेकर काफ़ी बड़ी यहाँ पर छात्रों की मांग थी, तो इसके बाद विभाग से जो अपडेट आई है विद्युत निगम से, तो वो आपको बताने वाले हैं। और कट ऑफ दोस्तों यहाँ पर कम जाएगा, क्योंकि मैंने इससे पहले वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बोला था कि जितने भी छात्र यहाँ पर आंसर की देख रहे हैं वो नीचे कमेंट करें कि कितने नंबर उनके आ रहे हैं, कितने नंबर उनके बन रहे हैं। वैसे दोस्तों एग्जैक्ट तो किसी को नहीं पता है, पर एक आइडिया सभी को होगा कि लगभग मेरे इतने सही हो सकते हैं। तो उसी प्रकार से काफ़ी छात्रों ने यहाँ पर कमेंट किया था और उनका ये कहना था कि हमारे पहले 120 क्वेश्चन बन रहे थे, पर अब यहाँ पर अब जब हम चेक, चेक कर रहे हैं आंसर की, तो हमारे 90, 100, 110 से ऊपर नहीं जा पा रहे हैं। तो लगभग यही है, आप सोच रहे हो उससे काफ़ी कम नंबर बन रहे हैं। और आपके लिए एक अच्छी खबर ये है कि यहाँ पर विभाग की तरफ से जो अपडेट आया है उससे ये क्लियर हो गया है कि आपकी रिस्पॉन्स की है वो जारी की जाएगी। तो आप एग्जैक्ट डाटा भी आप निकाल पाओगे कि मेरा कितना नंबर बन रहा है, तो उसके आधार पे हम कट ऑफ की बात करेंगे। फिलहाल आपको क्या लगता है कि ओबीसी या फिर एससी एसटी आप किस कैटेगरी से हो, कितने नंबर आपके बन रहे हैं, वो नीचे आप जरूर कमेंट कीजिएगा। और बात करें रिजल्ट को लेकर, तो दोस्तों आपका जो आंसर की अभी जारी की गई है, आपसे ऑब्जेक्शन मांगे गए हैं उन्नीस तारीख तक लगभग। तो जब आप ऑब्जेक्शन सबमिट करोगे तो उसके बाद में वीक और दो वीक के अंदर वो सारी चीज़ें क्लियर करके अगर वो क्वेश्चन आपका चेंज होना है तो वो चेंज होगा या फिर वो डिलीट होगा। ये दो ही ऑप्शन है आपके पास। जो आप यहाँ पर ऑब्जेक्शन लगाएँगे छात्र, तो उस क्वेश्चन के ऊपर जो आप सौ रुपये का शुल्क है जो नॉन रिफंडेबल है, आपको बता दूँ, जो आप यहाँ पर अगर सही भी निकलता है आपका ऑब्जेक्शन तो भी वो रिफ़ंड नहीं किए जाएँगे, और अगर गलत निकलता है तो भी वो रिफ़ंड नहीं, नहीं किए जाएँगे। तो ये आप ध्यान रखें कि आप ऑब्जेक्शन लगा रहे हो तो आपका जो है वो पैसा एकदम से गया सौ रुपये। आपको सिर्फ प्रॉफिट ये हो सकता है कि आपका अगर क्वेश्चन वो आपने सही किया है तो वो आपको नंबर का प्रॉफिट हो सकता है अगर आपका ऑब्जेक्शन सही निकलता है तो। मैं आपसे यही बोलूँगा कि अगर आप एक ग्रुप है, जैसे कि कोई ग्रुप बना हुआ है टेक्निकल हेल्पर का, या फिर किसी प्रकार से आप कांटेक्ट में हो, दो तीन लड़कों को लग रहा है कि ये क्वेश्चन गलत है, तो सभी ना लगाने की बजाय एक कैंडिडेट ही उस पर ऑब्जेक्शन लगा दे अच्छे से आप प्रूफ के साथ, क्योंकि क्वेश्चन आईडी एक ही होती है, वो क्वेश्चन डिलीट होगा या फिर उसका आंसर चेंज होगा, ये दो ही ऑप्शन होंगे। डिलीट होगा सबको फ़ायदा होगा, चेंज होगा तो भी सभी को फ़ायदा होगा। तो ये चीज़ है। और रिजल्ट की बात करें तो बता दिया आपको मैंने, दो वीक के अंदर आपकी चीज़ें क्लियर हो गई, आपका फाइनल आंसर की और रिस्पांस की जारी की जाएगी। ये यहाँ पर बड़ी अपडेट आई है कि रिस्पांस की फाइनल आंसर की के साथ जारी की जाएगी। तो वो कब जारी किया जाएगा वो अभी यहाँ पर हम नहीं बता सकते। लगभग दो वीक आप मान के चलो इस महीने के अंत तक, या फिर आपका दिसंबर के फर्स्ट वीक में, और रिजल्ट आपका दिसंबर के एंड वीक तक, दिसंबर में आपका रिजल्ट है वो संभवतः घोषित किया जाएगा।
तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आगे की अपडेट्स के लिए भी। और दोस्तों यहाँ पर देखते हो सत्रह करोड़ रुपए पे यहाँ पर परीक्षा शुल्क लिया, फिर भी हर आपत्ति पर सौ रुपये और चार्ज लिया जा रहा है। डिस्को में Technical Helper भर्ती परीक्षा की आंसर की जारी, अब रिस्पॉन्स की जारी नहीं करने पर विवाद। सामान्य वर्ग से बारह सौ और आरक्षित वर्ग से एक हज़ार रुपये शुल्क लिया गया था और फिर भी इस तरीके से एग्जाम करवाई जा रही है। मेरा सबसे घटिया एक्सपीरियंस मैं बोलूँगा इसमें, जो विद्युत निगम में अगर कोई एग्ज़ाम देता है, एक तो सबसे यहाँ पर जो कम रेटिंग की जो कंपनी होती है उसको ये टेंडर देते हैं, जो पिछली बार यहाँ पर इतने विवादों में रही, काफ़ी छात्रों ने अभी भी कोर्ट में केस चल रहे हैं उनके भर्ती में धांधली को लेकर, उसी को इन्होंने दोबारा से यहाँ पर दे दिया सारा टेंडर वगैरह, तो दोबारा से वही लोग करवा रहे हैं। और फिर रिस्पॉन्स की पहले जारी करने की होती है, बाद में जारी करने की नहीं होती। रिस्पॉन्स की बंदे को जब उसको यही नहीं पता मैंने एक क्वेश्चन में क्या किया है तो वो ऑब्जेक्शन क्यों लगाएगा। पर पता नहीं इन्होंने पैसे कमाने के लिए कि कोई कैंडिडेट को अगर नहीं भी पता है तो भी वो ऑब्जेक्शन लगा दे और इनके पास पैसे आ जाए, इस प्रकार से I think कुछ किया होगा। तो यहाँ पर देखते हो ऑनलाइन परीक्षा आठ महीने में भी नियुक्ति नहीं, नकल गिरोह की जांच है वो जारी है। हर प्रकार की चीज़ें जो होनी नहीं चाहिए एग्जाम में वो इसमें हो रही हैं। छात्रों ने विरोध कर लिया और आपकी गिर-, नकल गिरोह की जांच हो रही है। टेक्निकल इस दिक्कत की वजह से एग्ज़ाम कैंसिल करनी पड़ी थी, एक महीने बाद आपका लगभग एक महीने के बाद में दोबारा से एग्ज़ाम हुआ। तो सारी चीज़ें जो एक एग्ज़ाम में नहीं होनी चाहिए वो सारी इस एग्ज़ाम में हो चुकी हैं। देखते हो राजस्थान डिस्कॉम में Technical Helper भर्ती के दूसरे चरण की परीक्षा के आंसर की गुरुवार सुबह जारी हो गई, लेकिन जयपुर ने, जयपुर डिस्कॉम ने अभ्यर्थियों की ओर से उत्तर की रिस्पॉन्स जारी नहीं की। इस पर विवाद हो गया। अभ्यर्थियों का आरोप है कि डिस्कॉम ने दो महीने बाद आंसर की जारी करने की औपचारिकता की है। दो महीने पहले दिए उत्तर याद रहने की संभावना बहुत कम रहती है। ऐसे में रिस्पॉन्स की भी वेबसाइट पर अपलोड होनी चाहिए ताकि परीक्षा में पारदर्शिता रहे, अन्यथा अभ्यर्थियों को न्यायालय में जाना पड़ेगा। Technical Helper के 1512 पदों पर भर्ती हो रही है। तो ये तो मैंने पहले ही आपको दिखा दिया था एक आरटीआई का रिप्लाई जिसमें उन्होंने बोला था कि हम रिस्पॉन्स की जारी करेंगे। तो वो अगर यहाँ पर ये जारी नहीं करते हैं, अगर सीधा रिजल्ट देते हैं, तो वो तो डेफिनेटली आपकी कोर्ट में जाएगी वैकेंसीज। और राजस्थान में एक ट्रेंड है कि वैकेंसी कोर्ट में जाती है और विद्युत विभाग की तो कन्फर्म आपकी यहाँ पर जाती है। जयपुर डिस्कॉम के मुख्य कार्मिक अधिकारी एन एस नाथावत का कहना है, यहाँ पर पहले आपके सीपीओ थे वो राकेश शर्मा थे, वो रिटायर कर गए, अब यहाँ पर नए हैं ये एन एस नाथा नाथावत की फिलहाल प्रश्न पत्र आंसर की जारी की है। यदि कोई प्रश्न या उसका गलत उत्तर है तो उम्मीदवार रेफरेंस बुक और सबूत सहित आपत्ति कर सकता है। इसके बाद कमेटी उन आपत्तियों पर मंथन करेगी। अभ्यर्थी द्वारा दिए गए उत्तर की रिस्पॉन्स की जारी करने के बाद फैसला लिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो आपका रिस्पॉन्स की जारी करने के बाद में यहाँ पर देखा जाएगा कि अभ्यर्थियों ने क्या उत्तर दिया है। अब तो सिर्फ और सिर्फ ये अपने लिए ये एक आंसर की इन्होंने अपनी जो आंसर की है वो जारी की है। अभी अभ्यर्थियों की जो बुक है, बुकलेट है, वो इन्होंने खोली भी नहीं है। तो ये देख सकते हो वो इन्होंने देखी भी नहीं है। ये सिर्फ अपना एक पेपर जो इन्होंने बनाए थे वो पेपर डाले हैं और उनके आंसर डाले हैं। तो ये तो पेपर एग्जाम होने के दूसरे दिन ही इनको डाल देने चाहिए थे।
तो ये यहाँ पर इतना लेट कर दिया इन्होंने। और यहाँ पर देखते हो आपका ऑनलाइन परीक्षा आठ माह बाद भी रेलवे आपका टेक्निकल हेल्पर की भर्ती जयपुर डिस्कॉम ने चार फरवरी को विज्ञप्ति जारी की थी। नौ से अट्ठाईस फरवरी तक यहाँ पर आवेदन करवाए गए थे। परीक्षा के लिए एक लाख अड़सठ हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। इसके बाद 20 से 26 मई तक प्रारंभिक परीक्षा हुई। इसमें एक लाख चालीस हज़ार नौ सौ बानवे अभ्यर्थी शामिल हुए। जुलाई में परीक्षा परिणाम जारी हुआ। मुख्य परीक्षा 27 अगस्त को नौ जिलों में चौंसठ परीक्षा केंद्रों पर करवाई गई थी। दूसरे चरण में सोलह हज़ार आठ सौ चौबीस अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र जारी किया गया था, लेकिन छह केंद्रों पर बायोमेट्रिक व टेक्निकल एरर के कारण परीक्षा नहीं हो सकी। इन परीक्षा केंद्रों में अभ्यर्थियों को चार केंद्रों पर दो नवंबर को दोबारा से परीक्षा आयोजित की गई। तो देख सकते हो सत्ताईस अगस्त को मुख्य परीक्षा हुई थी और दो नवंबर को बचे हुए कैंडिडेटों की परीक्षा करवाई गई। देख सकते हो कितना यहाँ पर डिले इसमें किया गया है। परीक्षा अभ्यर्थियों को आठ महीने के बाद भी पोस्टिंग नहीं मिली है। नकल गिरोह की जांच है वो अलग से चल रही है। टेक्निकल हेल्पर की मुख्य परीक्षा के दिन 27 अगस्त को एसओजी ने यहाँ पर एक नकल गिरोह को पकड़ा था। यह नकल गिरोह सिस्टम हैक कर परीक्षा में धांधली की फिराक में था। इस सिलसिले में परीक्षा में नकल व गड़बड़ी की जाँच चल रही है। परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी एसओजी की जाँच रिपोर्ट को सार्वजनिक करने की मांग लगातार उठा रहे हैं। तो इसको लेकर 27 अगस्त को यहाँ पर ये चीज़ें हुई थी और आज यहाँ पर नवंबर चल रहा है, नवंबर लास्ट यहाँ पर हो जाएगा। तीन महीने हो गए, कोई भी यहाँ पर नकल गिरोह में क्या पकड़ा गया है, क्या हुआ है, क्या कुछ हुआ है, कुछ भी यहाँ पर अपडेट अभी तक नहीं आया है। तो देख सकते हो। और सामान्य वर्ग से बारह सौ और आरक्षित वर्ग से एक हज़ार रुपये शुल्क लिया गया था। शुल्क के मामले में कोई रियायत नहीं है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हो बारह सौ रुपये जनरल ओबीसी का और एस सी एस टी को भी सिर्फ दो सौ रुपये की रियायत दी गई है। लगभग में आप एग्जाम में देखते हैं फिफ्टी परसेंट हो जाता है, सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाता है, पर इसमें तो यहाँ पर लगभग लगभग सेम ही है। जयपुर, अजमेर, जोधपुर में टेक्निकल हेल्पर तृतीय की परीक्षा की जिम्मेवारी जयपुर डिस्कॉम को दी गई थी। डिस्कॉम ने चेन्नई की सतवत कंपनी को परीक्षा एजेंसी नियुक्त किया। परीक्षा के लिए अभ्यर्थी सामान्य वर्ग के बारह सौ रुपये, आरक्षित वर्ग के हज़ार रुपये शुल्क लिया गया। टेक्निकल हेल्पर के एक लाख अड़सठ हज़ार अभ्यर्थी अड़सठ हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। ऐसे में परीक्षा शुल्क के नाम पर सत्रह करोड़ रुपए वसूले गए। इसके बावजूद अब हर पर्सन के उत्तर आपत्ति के लिए सौ रुपये चार्ज ले रहे हैं। एक अभ्यर्थी ने दस आपत्ति भी कर दी तो एक हज़ार रुपये देने होंगे। अभ्यर्थियों ने इसका विरोध किया है। तो विरोध तो किया है, पर दोस्तों यहाँ पर ये आपत्ति शुल्क बहुत ज़्यादा रखा है, सौ रुपये, लगभग पचास रुपये यहाँ पर हर विभाग रखता है। बाकी देखते हैं आगे क्या अपडेट आता है। आप अपने नंबर नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा और आप अपने वैल्यूएबल कमेंट जरूर डालिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।